आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो दोस्तों हमें प्रश्ण में दिया गया है कि तीन सेंटीमिटर तुरिज्या के एक ठोस गोले को पिग लाकर 0.06 सेंटीमिटर व्यास की छोटी गोलाकार गेंद बनाई जाती है इस प्रकार बनी गेंदों की संख्या व्याद कीजिए तो देखे मैं आपको समझाता हम प्रश्ण क्या बोल रहा है कि जैसे कि अपने पास एक बड़ी सी गेंद है धोस गोले वाली गेंद है इसके तीरिज्जा दी गई है हमें है इसकी जो तीरिज्जा दी गई है वो है तीन सेंटीमिटर इससे फिर हो क्या रहा है इससे हम इसे पिगला कर छोटी-छोटी गेंदे बनाएंगे, है ना, छोटी-छोटी गेंदे बनाएंगे, है ना, ऐसी छोटी-छोटी, जिनका हमें क्या दिया गया है, जिनका हमें व्यास दिया गया है, ठीक है, जिसका व्यास दिया गया है, हमें, 0.6 cm, तो, कितनी गेंदे बन रही और ऐसी हमें बताना है कि ऐसी कितनी गेंदे बन रही है समझ लेते हैं कि ऐसी एन गेंदे बन रही है ऐसी ऐसी कितनी एन गुनी एन गेंदे बन रही है तो हमें ये एन संख्या बताने कितनी गेंदे बनेंगी ठीक है तो देखिए अब देखे इस सिंपल सी बात है कि इसी गोले को पिगला कर ये सारी गेंदे बनाई जा रही है एन गेंदे है ना बनाई जा रही है तो इसमें जितना material होगा है ना जितना भी इसमें पदार्थ होगा उतना ही जब इन छोटी सभी गेंदों को जोड़ेंगे तो उतना पदार्थ इसमें भी होगा अर्थात इसका जो आयतन होगा बड़े वाले गोले का आयतन है ना ये बरावर होगा इस छोटे वाले एन गोलों के आयतन के बरावर होगा V1 और इन प्रत्य चोटे चोटे गोलों का अधन है V2 तो यह क्या हो जागा यह जो हमारा V1 होगा है वड़ेवाले का अधन यह होगा चोटे चोटे अधनों का एन गुना ठीक के इस परकार होगा आप के इतना समझा यह जाए अब हम निकाल लेते हैं इनका आधन तो पहले यहां देख लेते हैं हमें पहले वाले पहले वाले मतलब गोले की तरज्जा दी गई है लेकिन दूसरे वाले गोले की तरज्जा नहीं दी गई है इसका व्यास दिया गया है तो हम पहले तो छोटे वाले की व्यास तरज्जा निकाल लेते हैं पहले वाले की तरज् सिक्स बटे दो तो जिरो पॉइंट तीन सेंटी मीटर ठीक अब हम इनका उप्योग करेंगे इसकी तिरिज्या का और इन छोटे गोलों की तिरिज्या का तो चले देखते हैं गोले का आयतन का सुतर यहाद होना चाहिए यह होता है चार बटे तीन पाई नगिकम र क्योग JEFF और यहाँ कैका हो जागान एन गोले बन रहे हैं यहाँ से दिकिये चार बटे थीन पले खड़ी थीन पाई क्योंकि n गयाद करना है तो हम यहां n के बदों में ही लिख लेते हैं n बराबर हो जाएगा r cube बटे small r cube या पर बोल सकते हैं n बराबर r बटे small r पूरे का cube अब हम इसे मान रख देते हैं ठीक है तो मान रखेंगे तो क्या हो जाएगा capital R का मान देखिए क्या था और ये गाद 3 है तो n क्या हो जाएगा 3 और ये zero-synor 3 है इसको हम कैा लिख सकते है zero-synor 3 को हम 3 बटे 10 लिख सकते हैं लिख सकते हैं million लिख सकते हैं zero-synor 3 को तो यहां से देखिए 3 तीन कड़ बचा क्या एक बटे एक बटे दस घात तीन तो यह दस क्या उपर चला जाएगा तो एन बरावर जाएगा दस की घात तीन है ना दस उपर चला जाएगा तो एन आगे हमारा हजार तो यही हमारा उत्तर है तो छोटे-छोटे कितने गोले बनेंगे छोटे छोटे ऐसी हजार गोले बनेंगे ठीक है? तो हजार छोटे छोटे गोले बनेंगे जो कि जिनका आयतनों का योग क्या होगा इस पड़े वाले के आयतन गोरावर होगा अप्मीद करते हैं आपको अच्छे समझ आया होगा दोस्तों धर्नेवाद क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट आयाइटी जेही मेंज और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटनेटा या वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार्सो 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 पर